बत्तमीज बहू सभ्यता से भरा शास्री परिवार अपने इकलोती बेटी मोहिनी को बच्चपन में ही पढ़ाई करने के लिए विदेश बेज देते हैं, जहां से वो कई सालों बाद अपना ग्रेजुएशन पूरा करके वापस इंडिया आती है. अब मोहिनी संसकार, सभ्यता और संस्कृती जैसी चीजों से कोसों दूर हो चुकी होती है. एक सुबा मोनी शॉट ड्रेस पहने, कानों में हैटफोन लगाए, जोर जोर से इंगलिश गाने का तेवे पूरे घर में घूम रही होती है. सुबा सुबा भगवान का नाम लेते हैं, राक्षिसों की तरह चिलाते नहीं. पॉप्स, आपको अच्छे गाने के बिल्गल समझ नहीं है, सो ठेक चल, पिल. अरे मोहिनी, पापा से ऐसे बात करते हैं क्या, सारी तमीज भूल गई हो. ओ मॉम, प्लीज, इतने बड़ी भी कोई बात नहीं हुई, सो डूंट ओवर रियाक्ट. धीरे धीरे दिन बीटते जाते हैं, जिसमें मोहिनी के तौर तरीके रहने और बात करने का ढंग उसके माता-पितों को परिशान करने लगता है. भला कोई मानेगा कि ये मेरी बेटी है, रिती रिवाज और संस्कारों से तो इसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं, और अब दो लगता भी नहीं कि कभी होगा. अरे ऐसे कैसे नहीं होगा, लड़कियां सारे नखरे अपने माबाप को ही दिखाती है, ससुराल जाकर उन्हें सब कुछ करना भी पड़ता है और मानना भी. पत्नी की बाद शास्त्री जी समझ जाते हैं, और कुछी दिनों में अपनी बेटी मोहिनी का रिष्टा अपने से भी ज़्यादा धार्मिक परिवार में निखिल के साथ तै कर देते हैं. रिष्टा तो पक्का कर दिया, पर यहां मोहिनी को कैसे मनाएंगे? शाधी ब्याह के मामले में, आटे में नमक जितना जूट तो चलता है जी. इसके बाद एक से बढ़कर एक तिक्रम लगा कर दोनों मिलकर मोहिनी को शाधी के लिए त्यार कर लेते हैं. और कुछी समय बाद मोहिनी और निकिल की शाधी हो जाती है. अब क्या था? शाधी के अगले ही दिन से मोहिनी अपने असली अवतार में वापस आ जाती है और पूरे ससुराल में शॉट ड्रेस पहन कर घूमने लगती है. बहु को ऐसे घूमते देख सास की आँखें फटी की फटी रह जाती हैं. अरे ये क्या बेशर्मी है हमारे घर की लड़कियां जिन्स तक नहीं पहनती और तुम बहु होकर इतने छोटे कपड़े पहन कर पूरे घर में गुम रही हो. सीरियसली मॉम प्लीज आप अपनी इस असी के दैशिक वाली सोच में मुझे इंक्लूड मत खरो. हाए तोबा, एक तो बेशर्मी दिखाती है, उपर से सास के साथ जबान भी लड़ाती है, अरे जल्दी कपड़े बतल करा, घर की पहली आरती तुमें ही करनी है. इतनी देर में निखिल भी वहाँ आ जाता है. मा, पापा आने वाले है, पूजा का सारा समन तयार है ना? ये पूजा हमेशा मेरे बॉइफ्रेंस के पीछे पड़ी रहती थी, और अब हास्पन के पीछे भी आ गई. मोहिनी की बातें सुनकर सास तो अपना सर पकड़ लेती है, लेकिन निखिल किसी ना किसी तरह मोहिनी को कपड़े चेंज करने के लिए मना ही लेता है. फिर पूजा खतम होने के बाद मोहिनी फिर से अपनी शौर ड्रेस में आ जाती है. मोहिनी की बात सुनकर ससुर तो राम नाम जबते वे अपने कमरे में चले जाते हैं. और इसके बाद सास बाहू में फिर से कहा सुनी शुरू हो जाती है. जिसे इगनोर करते वे मोहिनी घर से बाहर चली जाती है. और देरे रात वापस आती है मोहिनी, मैं जानता हूँ कि तुम विदेश में रही हो और तुम्हें वहीं की आदत है पर यहाँ चीजें कुछ अलेग है अगर तुम उस हिसाब से कुछ एड़्जस कर लो तो सब के लिए सही हो जाएगा अगली सुबह मोहिनी देर से उठती है और फिर से उसी तरह सब के सामने आती है जिसे देखकर उसकी साथ उसे कुछ कहती उससे पहले ही मोहिनी की दोस्तें मोनिका और रेचल आ जाती है ओ हाई डार्लिंग, हाव आई यू? ओ आम जी, वी मिस्ट ये सो माज आई मिस्ट ये टू डार्लिंग राम राम, इनोंने तो तुमसे भी छोटे कपड़े पहने है अरे तुम लोगों के अंदर कोई शर्म लिहाज बाकी भी है या सब बेच खाई मोहिनी, तुमारी मेड कुछ जादा नहीं बोलती? इस पर मोहिनी की दोस्त उसकी सास का मजाग बनाने लगती है जिसे सुन निखिल आँपबूला हो जाता है और उन्हें कड़वे शब्द सुना देता है इसके बाद मोहिनी की दोस्ते तो वहां से चली जाती है लेकिन मोहिनी गुसे से लाल होकर घूर तेवे निखिल को देखती रहती है घूर क्या रही हो? तुमसे शादी की ये सोच कर कि विदेश में पड़ी लिखी हो घर में कोई positive change लाओगी अपनी करियर के लिए ambitious होगी पर अपने इस behavior से उस पड़ाय के साथ साथ अपने ममी पापा के नाम को भी डुबो रही हो अगर तुम्हें ऐसे ही हाल रखने है तो यहां रहने की कोई जरुरत नहीं है निखिल के बाते सुनकर मोहिनी रोतेवे घर छोड़कर वापस अपने ममी पापा के घर आ जाती है ससुराल में सब कुछ ठीक तो है वो अपने आपको समझते क्या है मोहिनी पर चला रहे है मैं क्यों उसके इशारों पर चलूँ मैं अपनी लाइफ अपनी तरीके से जीना जाती हूँ और वो नहीं आप लोगों को मन्सूर था और ना ही उन्हे है तुम यहां नहीं रह सकती अपने पापा की बात सुनकर मोहिनी हैरान रह जाती है हाँ तुमने बिलकुल सही सुना अगर तुम्हें अपने इस घमंड बेशर्मी और बत्तमीज में ही जीना है तो तुम यहां भी नहीं रह सकती बेटी मैं मानता हूँ हमारे यहां रिती रिवास बहुत माईने रखते हैं और हमने उनी के ओवर्डो से बचाने के लिए तुम्हें विदेश बेजा था एक लड़की जो शादी करके घर और बच्चे संभालती है उससे तुम अपने आपको ज्यादा समझ सको इसके लिए भीजा था तुम उससे ज्यादा समझो और बनो पर तुम तो किसी दूसरी ही ट्रेन में चड़ गई बेटा अपने ममी पापा के काफी देर समझाने के बाद मोहिनी को अपनी गलती का एसास होता है और अब वो अपने ससुराल वापस जाकर एक जॉब जॉइन कर लेती है और अपने ससुराल वालों को भी मौडन बनाती है और खुद भी कुछ रीती रिवाद और संसकार सिखती है और सब के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है